हेलो व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब? तो जिस तरह से आपको पता है हमारे पास एडवांस javascript, मॉडर्न javascript की लेक्चर सीरीज चल रही है। तो आज के इस लेक्चर के अंदर हम बात करने वाले हैं oop Introduction की, मतलब एडवांस javascript के अंदर oop का क्या कॉन्सेप्ट है उसको हम आज के इस लेक्चर के अंदर देखने वाले हैं। भाई oop जिस तरह से आप सबको पता है object oriented programming, और हमारी programming का एक ऐसा कॉन्सेप्ट है जिसको सीखे बगैर आप कभी भी एक अच्छे प्रोग्रामर नहीं बन सकते। चाहे आप क्लाइंट साइड स्क्रिप्टिंग लैंग्वेजेस की बात करो या सर्वर साइड स्क्रिप्टिंग लैंग्वेज की बात करो, तो ये जो oop का कॉन्सेप्ट है ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है एक प्रोग्रामर की लाइफ में। तो उसी का इंट्रोडक्शन आज हम स्टार्ट करेंगे अपने इस पार्ट नंबर 12 के अंदर से, और आने वाले जो लेक्चर्स होंगे वो इसी oop के ऊपर बेस करेंगे। तो आपने मेक श्योर करना है कि इस वीडियो को एंड तक वॉच करना है और इसके जितने भी आने वाले पार्ट्स हैं उसको भी आपने कंप्लीट वॉच करना है। भाई देखो, अगर आपने पहले से कोई object oriented programming language पढ़ी हुई है तो आपको यहाँ पे एक प्लस पॉइंट मिल जाएगा कि जो भी चीज़ें मैं आपको बताऊंगा उसको आप बहुत ज़्यादा जल्दी सीख जाओगे। तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले छोटी सी रिक्वेस्ट कि अगर आप मेरे चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हो और अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लो और इसके साथ साथ बेल का आइकन भी प्रेस कर लो, क्योंकि और भी बहुत सारी वीडियोस इस लेक्चर सीरीज़ के अंदर आने वाली हैं। तो ये होगा हमारा पार्ट नंबर 12 और अब हम अपना लेक्चर स्टार्ट करते हैं। तो भाई देखो oop Introduction, आज के इस लेक्चर के अंदर हम इंट्रोडक्शन देखेंगे किसका, object oriented programming का, और फिर इसके जो मेन कॉन्सेप्ट्स हैं उसको हम आने वाले लेक्चर्स के अंदर कवर करेंगे। ठीक है, तो यहाँ पे आ जाओ। तो यहाँ पे देखो javascript oop, ठीक है, तो देखो यहाँ पे क्या कह रहा है, OOP stands for object oriented programming. भाई ये तो हम सबको पता है कि जो oop है इसका क्या मतलब होता है, object oriented programming. और जहाँ पे भी मैं ये oop का वर्ड यूज करूँ तो समझ जाना कि किसकी बात कर रहा हूँ, object oriented programming की बात कर रहा हूँ। फिर देखो next point, OOP introduced in JavaScript ES6, मतलब ये जो object oriented programming का कॉन्सेप्ट था ये हमारे पास कब इंट्रोड्यूस हुआ था, javascript ES6 के अंदर, मतलब ईयर 2015 के अंदर। भाई देखो es6 से पहले के जितने भी वर्जन हैं javascript के उसके अंदर हमारे पास object oriented programming का कॉन्सेप्ट नहीं था। मतलब भाई देखो es6 से जो पहले के वर्जन्स थे वहाँ पे ऑब्जेक्ट्स का कॉन्सेप्ट तो था, मतलब आप वहाँ पे कस्टम ऑब्जेक्ट्स तो बना सकते थे, उसके साथ आप प्रॉपर्टीज भी यूज करते थे, लेकिन वहाँ पे क्लासेस का कॉन्सेप्ट नहीं था, क्लासेस और ऑब्जेक्ट्स का कॉन्सेप्ट नहीं था। लेकिन जब हमारे पास es6 introduce हुआ 2015 के अंदर, तो इसके अंदर क्लासेस और ऑब्जेक्ट्स का कॉन्सेप्ट हमारे पास इंट्रोड्यूस हुआ। क्योंकि es6 से पहले जो हम ऑब्जेक्ट्स यूज करते थे, ठीक है, उसके अंदर ड्रॉबैक यही था कि वहाँ पे हम क्लास नहीं बनाते थे और डायरेक्ट ऑब्जेक्ट्स के अंदर से वहाँ पे हम प्रॉपर्टीज को असाइन करते थे और एक्सेस करते थे। तो es6 से पहले जो हमारे पास ऑब्जेक्ट्स थे उसको हमें बार बार क्रिएट करना पड़ता था, मतलब वहाँ पे रिपीटेशन बहुत ज़्यादा होती थी। तो अगर किसी ने ऑब्जेक्ट्स का कॉन्सेप्ट पढ़ा हुआ है es6 से पहले तो उसको ये बात बहुत अच्छे से समझ में आ रही होगी, क्योंकि oop के अंदर मैंने आपको बताया कि हमारे पास दो चीज़ें होती हैं, एक तो क्लासेस होते हैं और एक ऑब्जेक्ट्स होते हैं। ठीक है, तो ये पॉइंट भी इंटरव्यू के अंदर पूछा जाता है कि oop javascript के अंदर कब इंट्रोड्यूस हुई थी। ठीक है, फिर देखो next point, OOP is a kind of coding pattern और कोडिंग स्टाइल। भाई देखो object oriented programming हमारे पास बेसिकली है क्या, ये हमारे पास एक कोडिंग पैटर्न है, या आप इसको कोडिंग स्टाइल भी कह सकते हो, मतलब कोडिंग करने का तरीका, कोडिंग करने का पैटर्न। क्योंकि भाई देखो object oriented programming से पहले हम प्रोसीजरल programming को यूज करते थे, जिसके अंदर हम क्या करते थे, फंक्शंस और मेथड्स के ऊपर काम करते थे, ठीक है। लेकिन उसके अंदर बहुत सारे हमारे पास ड्रॉबैक्स थे, जिस तरह वहां पे हम एक ही जगह प्रॉपर्टीज और मेथड्स का कॉन्सेप्ट यूज नहीं कर सकते थे, इसीलिए हमारे पास यहाँ पे object oriented programming का कॉन्सेप्ट आया था। और भाई देखो अगर आप object oriented programming के पैटर्न को यूज करके अपनी एप्लीकेशन बनाओगे तो उसके बहुत सारे बेनिफिट्स होते हैं, वो मैं अभी आगे जाके आपको बताता हूँ। तो बस आपने यहाँ पे ये याद रखना है कि जो oop का हमारे पास कोडिंग पैटर्न है ये बहुत ज़्यादा फेमस है, बहुत ज़्यादा पॉपुलर है और बहुत ज़्यादा ईजी, मतलब आसान तरीके से इम्प्लीमेंट किया जाता है, और इसके कॉन्सेप्ट्स को समझना भी बहुत ज़्यादा आसान होता है। एक दफ़ा आप इसको समझ गए तो फिर जहां भी आपको oop का कॉन्सेप्ट देखने को मिलेगा, जिस भी programming लैंग्वेज में देखने को मिलेगा, तो आप इजीली उसको समझ जाओगे, ठीक है। फिर आगे आ जाओ, अब यहाँ पे देखो बेनिफिट्स ऑफ javascript oop, मतलब object oriented programming के क्या क्या फायदे हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देखो सबसे पहला मॉड्यूलैरिटी। भाई देखो मॉड्यूलैरिटी निकला है मॉड्यूल से, और मॉड्यूल्स हम किसे कहते हैं, पीसेस ऑफ कोड। मतलब भाई सपोज करो कि मेरी एक बहुत बड़ी एप्लीकेशन है, उसको मुझे छोटे-छोटे मॉड्यूल्स के अंदर तोड़ना है। मतलब मैं क्या करूंगा, वो बहुत बड़ी एक एप्लीकेशन है, मैं क्या करूंगा उसको छोटे-छोटे मॉड्यूल्स में ब्रेक डाउन कर दूंगा, मतलब अपने कोड को पीसेस के अंदर डिवाइड कर दूंगा और फिर इन दी एंड उसको एक साथ कंबाइन करके अपनी एक कंप्लीट एप्लीकेशन क्रिएट कर लूंगा। इसका मतलब हमारे पास javascript oop को यूज करके हमें मॉड्यूलैरिटी का फीचर मिलता है, जिससे हमारी जो एप्लीकेशन है उसको मैनेज करना, ऑर्गेनाइज करना बहुत ज़्यादा आसान हो जाता है। फिर देखो रीयूजेबिलिटी। रीयूजेबिलिटी का मतलब, क्योंकि मैंने आपको बताया इसके अंदर क्लासेस और ऑब्जेक्ट्स का कॉन्सेप्ट है, और क्लासेस और ऑब्जेक्ट्स के कॉन्सेप्ट के अंदर ही हमारे पास रीयूजेबिलिटी का कॉन्सेप्ट आ जाता है। इसका मतलब हमारे पास भाई देखो एक programming रूल होता है जिसको हम कहते हैं do not repeat yourself. तो अगर आप अपने कोड को बार बार रिपीट कर रहे हो, इसका मतलब आप programming में ज़्यादा अच्छे नहीं हो। और अक्सर programming लैंग्वेजेस के अंदर इस चीज़ को इम्प्लीमेंट किया जाता है कि भाई वो जो ड्राई प्रिंसिपल है ना, do not repeat yourself, उसको इग्नोर करने के लिए, डिस्कार्ड करने के लिए हमारे पास रीयूजेबिलिटी का कॉन्सेप्ट आता है। मतलब समझ लो एक पीस ऑफ कोड है, उसको हम बार बार रीयूज कर सकते हैं, ठीक है। तो ये इसका इंपॉर्टेंट पॉइंट है। फिर आगे आ जाओ, फिर देखो easy to maintain and code is organised. मतलब देखो यहाँ पे क्या कह रहा है कि oop के थ्रू अगर आप कोई एप्लीकेशन बनाते हो तो जो आपका कोड है वो बहुत ज्यादा ऑर्गेनाइज होता है। ऑर्गेनाइज कैसे होता है, क्योंकि मैंने क्या बताया, हम अपने कोड को मॉड्यूल्स में ब्रेक डाउन कर देते हैं, मतलब क्लासेस के अंदर ब्रेक डाउन कर देते हैं। तो हर एक क्लास का अपना एक स्पेसिफिक टास्क होता है, जिससे क्या होता है हमारा जो कोड है वो बहुत ज्यादा ऑर्गेनाइज हो जाता है और उसको मेंटेन करना भी बहुत ज्यादा आसान हो जाता है। फिर देखो next point, इजी डीबगिंग, भाई देखो डीबगिंग का क्या मतलब होता है कि हमारी एप्लीकेशन के अंदर अगर कोई एरर आ जाता है तो एरर किस लाइन पे आया है, किस जगह पे आया है, उसको पॉइंट आउट करना, उसको आइडेंटिफाई करने के लिए हम कॉन्सेप्ट यूज करते हैं डीबगिंग। तो आप समझ लो oop को यूज करके हमारी जो डीबगिंग है वो भी बहुत ज़्यादा क्या हो जाती है, आसान हो जाती है। फिर देखो नेक्स्ट पॉइंट, फ्लेक्सिबिलिटी और अपग्रेडेबल। इसका मतलब भाई देखो oop को यूज करके जो आप एप्लीकेशंस बनाते हो वो फ्लेक्सिबल होती हैं, अपग्रेडेबल होती हैं। इसका मतलब फॉर एग्जांपल अगर आपने एक एप्लीकेशन बनाई oop को यूज करके, अब साल दो साल बाद अगर आपको उसको अपग्रेड करने की जरूरत पड़ती है तो वो इतना ज्यादा फ्लेक्सिबल होता है कि आप इजीली उसको अपग्रेड कर सकते हो, अपडेट कर सकते हो। तो यही कॉन्सेप्ट है किसका, फ्लेक्सिबिलिटी और अपग्रेडेबल का। फिर देखो नेक्स्ट पॉइंट, सिक्योरिटी। मतलब सिक्योरिटी का भी बहुत ज़्यादा इसके अंदर अमल दखल होता है। मतलब oop को यूज़ करके जो भी आप एप्लीकेशन बनाओगे वो ज़्यादा सिक्योर होती है एज कंपेयर टू जहाँ पे आप oop को यूज़ नहीं करते। क्योंकि भाई देखो इसके अंदर इनकैप्सुलेशन का कॉन्सेप्ट आ जाता है, एब्स्ट्रैक्शन का कॉन्सेप्ट आ जाता है, पब्लिक प्राइवेट का कॉन्सेप्ट आ जाता है, जिसकी वजह से हमारी जो एप्लीकेशन है वो बहुत ज़्यादा सिक्योर हो जाती है। ठीक है, तो इसको भी हम आने वाले लेक्चर्स के अंदर कवर करेंगे। ठीक है, फिर आगे आ जाओ। अब यहाँ पे देखो क्या कह रहा है, more beneficial if we are using OOP for large scale projects। भाई देखो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट। भाई देखो oop की जो जरूरत पड़ी थी ना वो कब पड़ी थी, जब हम javascript को यूज करके कोई लार्ज स्केल प्रोजेक्ट्स बनाते थे तो वहां पे बहुत ज्यादा इश्यूज आते थे, जिसकी वजह से object oriented programming को इंट्रोड्यूस किया गया javascript के अंदर। क्योंकि भाई देखो जो पुराने javascript डेवलपर्स हैं उनको ये बात पता है कि उन्होंने ऐसी एप्लीकेशंस बनाई हुई हैं जिसके अंदर object oriented programming को इंप्लीमेंट नहीं किया जाता था। तो जहां पे oop को इंप्लीमेंट नहीं किया जाता था वहां पे बहुत ज्यादा इश्यूज आते थे। लेकिन जब oop इंट्रोड्यूस हो गई javascript ES6 के अंदर तो हमारे पास जो डेवलपर्स हैं उनकी लाइफ बहुत ज्यादा ईजी हो गई। और देखो ये जो oop का कॉन्सेप्ट है ये स्पेसिफिकली होता ही लार्ज स्केल प्रोजेक्ट्स के लिए। मतलब अगर आपको कोई बहुत ज़्यादा बड़ा प्रोजेक्ट बनाना है, कोई कॉर्पोरेट लेवल का, कोई लार्ज इंडस्ट्री का अगर आपको कोई प्रोजेक्ट वगैरह क्रिएट करना है तो आप वहाँ पे oop का यूज़ कर सकते हो। मतलब अगर आपकी कोई सिंगल पेज का कोई एप्लीकेशन है, मतलब छोटी सी एप्लीकेशन है, तो अगर आप वहाँ पे object oriented programming use ना भी करो तो आपको कोई इतना ज़्यादा फर्क नहीं पड़ेगा। तो ये कहाँ पे बेनिफिशियल होता है, लार्ज स्केल प्रोजेक्ट्स के लिए। ठीक है, तो एक तो ये बेनिफिट हो गया इसका। फिर देखो nowadays mostly used in frameworks like Angular JS, Node JS, React JS, Laravel, Code Igniter, ASP.NET etcetera. मतलब देखो यहाँ पे कह रहा है ये जो object oriented programming का कॉन्सेप्ट है ना, ये आपको बहुत सारी programming लैंग्वेजेस के अंदर देखने को मिलता है। मतलब oop का कॉन्सेप्ट आपको एंगुलर js में भी देखने को मिलेगा, नोड js हो गया, रिएक्ट js हो गया, फिर आगे नेक्स्ट js हो गया। ठीक है, इसी तरह लारावेल जो कि PHP का फ्रेमवर्क है, CI वो भी PHP का फ्रेमवर्क है, इसी तरह ASP.NET etcetera, मतलब बहुत सारे फ्रेमवर्क्स हैं programming लैंग्वेजेस के जिसके अंदर ये object oriented programming का कॉन्सेप्ट यूज किया जाता है। इसका मतलब भाई देखो, ये जो object oriented programming का कॉन्सेप्ट है ये सिर्फ javascript के साथ महदूद नहीं है, बल्कि ये और भी बहुत सारी programming लैंग्वेजेस के अंदर यूज किया जाता है और स्पेशली मोस्टली फ्रेमवर्क्स के अंदर इसको यूज किया जाता है। और आपको पता है कि भाई आजकल फ्रेमवर्क्स की बहुत ज़्यादा डिमांड होती है, मतलब अगर आप एक डेवलपर हो और अगर आपको कोई फ्रेमवर्क नहीं आता तो आप कभी भी एक इंटरव्यूअर की चॉइस नहीं हो सकते, ठीक है। तो एक ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है। फिर आगे आ जाओ, अब यहाँ पे देखो क्या कह रहा है, javascript OOP consist of, मतलब यहाँ पे देखो there are two main concepts in OOP, मतलब oop के दो मेन कॉन्सेप्ट्स हैं, मैंने आपको बताया कौन कौन से, पहला है क्लासेस और दूसरा है ऑब्जेक्ट्स, ठीक है। मतलब oop कंसिस्ट करती है हमारी दो चीजों से मिलके, एक तो क्लासेस और दूसरे ऑब्जेक्ट्स, ठीक है। तो आज के इस लेक्चर में मैं इसका आपको थोड़ा डायग्राम और थ्योरेटिकल कॉन्सेप्ट समझाऊंगा, फिर आगे आके इसके अंदर हम इसका प्रैक्टिकल करेंगे, ठीक है। तो आगे आ जाओ, अब मैं आपको एक रियल लाइफ एग्जाम्पल से ये जो oop का कॉन्सेप्ट है, क्लासेस ऑब्जेक्ट्स का कॉन्सेप्ट है, ये समझाता हूँ। भाई देखो, हमारे पास एक ह्यूमन बीइंग है, ठीक है। मतलब गॉड ने एक ह्यूमन बीइंग को क्रिएट करने से पहले सबसे पहले क्या किया होगा, उसका एक टेम्पलेट तैयार किया होगा। टेम्पलेट मतलब एक ब्लूप्रिंट तैयार किया होगा, मतलब एक नक्शा उसका डिजाइन किया होगा जिसके अंदर ये बताया होगा कि भाई एक ह्यूमन के अंदर कौन-कौन सी चीजें होंगी। जिस तरह एक ह्यूमन के अंदर आपको पता है दो आंखें होती हैं, एक नाक होता है, दो कान होते हैं, दो हाथ होते हैं, दो टांगे होती हैं, ठीक है। ये तो आपको हर ह्यूमन बीइंग में देखने को मिलेगा मोस्टली। तो इसका मतलब हमारे पास ये जो ह्यूमन बीइंग है, ठीक है, इसको मैं यहाँ पे क्या कह रहा हूँ कि ये ह्यूमन बीइंग का एक टेम्पलेट है, ब्लूप्रिंट है। मतलब इस टेम्पलेट को यूज करके, इस ब्लूप्रिंट को यूज करके बाकी के जितने भी इंसान हैं दुनिया में वो बनाए गए हैं। मतलब यहाँ पे देखो कि इसी टेम्पलेट को, ह्यूमन बीइंग के टेम्पलेट को यूज करके फॉर एग्जांपल यहाँ पे देखो कुमार को बनाया गया, यहाँ पे अली को बनाया गया और यहाँ पे फॉर एग्जांपल श्याम को बनाया गया। मतलब हमारे पास जितने भी इंसान हैं वो क्या हैं, आप उनको कह सकते हो कि वो एक ऑब्जेक्ट्स हैं और ये ऑब्जेक्ट्स इस ह्यूमन बीइंग के टेम्पलेट से डिराइव्ड हुए हैं, क्योंकि ये तीनों ह्यूमन बीइंग ही कहलाएंगे ना। मतलब ये तीनों क्या है बेसिकली, ये तीनों हमारे पास पीपल है, लेकिन ये तीनों ऑब्जेक्ट्स हैं किसके, हमारे पास इस टेम्पलेट के। तो इसी टेम्पलेट को मैं यहाँ पे क्या कह रहा हूँ, क्लास। और इस टेम्पलेट को यूज करके ये मैं जितने भी यहाँ पे बनाऊंगा हमारे, इसको मैं क्या कह रहा हूँ, ऑब्जेक्ट्स। क्योंकि आपके जितने भी ऑब्जेक्ट्स होते हैं वो किसी एक पर्टिकुलर क्लास को रिप्रेजेंट करते हैं, किसी पर्टिकुलर टेम्पलेट को रिप्रेजेंट करते हैं। मतलब ये तीनों क्या हैं, ये तीनों ऑब्जेक्ट्स हैं, लेकिन किसके, ह्यूमन बीइंग के ऑब्जेक्ट्स हैं, ठीक है। तो ये एक इसकी रियल लाइफ एग्जाम्पल हो गई। फिर एक और रियल लाइफ एग्जाम्पल बताता हूँ। यहाँ पे देखो भाई, जिस तरह सपोज करो कि हमारे पास एक टेम्पलेट है, एक ब्लूप्रिंट है किसका, हमारे घर का या घरों का हो सकता है या फ्लैट्स का हो सकता है, अपार्टमेंट्स का हो सकता है। मतलब ब्लूप्रिंट यहाँ पे किसे कह रहा हूँ, नक्शे को। जिस तरह भाई आप जब भी कोई घर बनाते हो तो सबसे पहले उसका नक्शा तैयार होता है ना। अब सपोज करो कि एक बिल्डर है, उसने एक नक्शा बनाया, ठीक है, तो ये नक्शा क्या हो गया, टेम्पलेट हो गया, ब्लूप्रिंट हो गया। अब इसी नक्शे को फॉलो करके वो क्या करना चाह रहा है बिल्डर, वो बहुत सारे घर बनाना चाह रहा है, ठीक है। मतलब वो ऐसे घर बनाना चाह रहा है जिसका जो हमारे पास ब्लूप्रिंट होगा वो सेम होगा। मतलब उसने पहला घर बनाया, इसका भी ब्लूप्रिंट यही है, मतलब नक्शा यही है। फिर इसी तरह दूसरा उसने घर बनाया, फिर इसी तरह तीसरा घर बनाया, मतलब वो जितने भी घर बनाएगा उन सबका जो नक्शा है वो सेम रहेगा। तो सेम इसी तरह ये जो हमारे पास टेम्पलेट है, ठीक है, जो नक्शा है, और इस नक्शे से बनाए हुए ये क्या है, हाउसेज हैं, घर हैं। तो ये जो टेम्पलेट है, ब्लूप्रिंट है, ये बेसिकली क्या हो गई हमारी क्लास, और इस क्लास को यूज करके, टेम्पलेट को यूज करके मैं जितने भी हाउसेज बना रहा हूँ उसको मैं क्या कह रहा हूँ, ऑब्जेक्ट्स, ठीक है। तो ये इसकी एक और रियल लाइफ एग्जाम्पल हो गई। अच्छा अब आओ, अब मैं इसकी थोड़ी प्रैक्टिकल अप्रोच से आपको बताता हूँ, ठीक है। मैं यहाँ पे आ जाऊँ कि सपोज करो कि मेरे पास यहाँ पे एक मोबाइल फोन है, वो है आईफोन 13, और सेम इसी तरह एक दूसरा मेरे पास फोन है सैमसंग का एस ट्वेंटी वन। भाई देखो ये दोनों हमारे पास क्या है, स्मार्टफोन्स हैं, मतलब मोबाइल फोन्स हैं, और इन दोनों के अंदर बहुत सारी सिमिलैरिटीज भी आपको देखने को मिलेंगी। इसका मतलब ये जो दोनों हमारे पास फोन्स हैं ये किससे डिराइव्ड हुए हैं, कौन सी क्लास से, मोबाइल क्लास से, ठीक है। मतलब मोबाइल क्लास है और ये दोनों क्या है, मोबाइल क्लास के ऑब्जेक्ट्स हैं। इसका मतलब भाई ये जो मोबाइल क्लास जब बनाई गई होगी इसके अंदर कुछ कॉमन फीचर्स डिक्लेयर किए गए होंगे ना, जो कि इन दोनों मोबाइल्स के अंदर हमें मिलेंगे। अब वो कॉमन फीचर्स कौन कौन से हैं, जिस तरह यहाँ पे देखो कैमरा, कैमरा आपको आईफोन 13 में भी देखने को मिलेगा, एस ट्वेंटी वन में भी देखने को मिलेगा। सेम इसी तरह कलर हो गया, ठीक है, दोनों मोबाइल्स का होगा। सेम इसी तरह स्टोरेज दोनों मोबाइल के अंदर होगी, और सेम इसी तरह बैटरी, मतलब दोनों मोबाइल्स की क्या होगी, बैटरी होगी। और भी बहुत सारे फीचर्स हो सकती हैं, प्रॉपर्टीज हो सकती हैं, ठीक है। तो programming के अंदर ये जो मोबाइल है इसको हम क्लास से रिप्रेजेंट करेंगे, और ये जो हमारे पास जितनी भी चीजें हैं इनको हम प्रॉपर्टीज से रिप्रेजेंट करेंगे। मतलब कैमरा, कलर, स्टोरेज, बैटरी, ये क्या है, प्रॉपर्टीज हैं, ठीक है। मतलब ये जो प्रॉपर्टीज हैं, ये जो फीचर्स हैं, ये आपको आईफोन 13 में भी मिलेंगे और ये आपको सैमसंग एस ट्वेंटी वन में भी मिलेंगे। और भी अलग-अलग फोन्स हो सकते हैं जो कि सारे इस मोबाइल क्लास से क्या होंगे, डिराइव्ड होंगे। और भाई देखो हमारे पास मोबाइल क्लास के अंदर सिर्फ प्रॉपर्टीज नहीं है ना, कुछ फंक्शंस भी होते हैं मोबाइल के, एक्शंस भी होते हैं। एक्शंस मतलब जिस तरह से कॉलिंग, अब वो वॉइस कॉलिंग हो या वीडियो कॉलिंग हो तो ये एक्शन है ना, ठीक है। सेम इसी तरह हमारे पास एक दूसरा एक्शन हो गया गेमिंग, हम अपने मोबाइल फोन के अंदर गेम्स भी खेल सकते हैं बहुत सारी, जिस तरह से पबजी हो गया, एट बॉल पूल हो गया, ठीक है, फुटबॉल हो गया, बहुत सारी गेम्स खेल सकते हैं हम। तो ये जो कॉलिंग है और गेमिंग है इसको हम अपनी programming में किससे रिप्रेजेंट करेंगे, मेथड से, फंक्शन से। तो मतलब क्लास के अंदर आपको दो चीजें यूज करनी पड़ती हैं, एक तो प्रॉपर्टीज और दूसरा मेथड्स, या आप इसको फंक्शंस भी कह सकते हो। इसका मतलब भाई देखो मोबाइल क्लास के अंदर ये जो मैंने जो भी प्रॉपर्टीज और मेथड्स बनाए हैं, ये सारे मेथड्स हमारे पास, ये जो दो ऑब्जेक्ट्स हैं, एक है आईफोन 13 और दूसरा है एस ट्वेंटी वन, इन दोनों के पास ये सारी प्रॉपर्टीज और मेथड्स जाएंगे। क्योंकि जब मैं आईफोन 13 और एस ट्वेंटी वन का ऑब्जेक्ट बनाऊंगा, वो ऑब्जेक्ट मैं कौन सी क्लास को यूज करके बनाऊंगा, मोबाइल क्लास।
और इस मोबाइल क्लास के अंदर जितनी भी प्रॉपर्टीज हैं, मेथड्स हैं, वो ऑटोमेटिकली आईफोन 13 के पास भी चली जाएंगी और सैमसंग एस ट्वेंटी वन के पास भी चली जाएंगी। लेकिन इसके अंदर ये जो प्रॉपर्टीज जाएंगी, इसके अंदर की जो वैल्यूज हैं वो डिफरेंट हो सकती हैं। वैल्यूज डिफरेंट का मतलब कि भाई देखो आईफोन 13 का जो कैमरा है उसके जो पिक्सल्स होंगे वो डिफरेंट होंगे, ठीक है। सैमसंग का जो एस ट्वेंटी वन है उसका जो कैमरा है उसके पिक्सल्स डिफरेंट होंगे। सेम इसी तरह आईफोन 13 का कलर अलग होगा, एस ट्वेंटी वन का कलर अलग होगा, स्टोरेज दोनों की अलग होगी, बैटरी दोनों की अलग होगी। मतलब प्रॉपर्टीज तो यही रहेंगी लेकिन इसकी जो वैल्यूज हैं वो डिफरेंट हो सकती हैं, ठीक है। तो भाई ये कॉन्सेप्ट होता है क्लासेस का और हमारे पास ऑब्जेक्ट्स का और क्लास के अंदर प्रॉपर्टीज और मेथड्स का, ठीक है। मतलब मोबाइल क्लास है और ये जो दोनों फोन है ये हमारे पास क्या है, इसके ऑब्जेक्ट्स हैं। फिर आगे आ जाओ और अब यहाँ पे देखो जिस तरह से मैंने आपको बताया हमारे पास एक क्लास है। सपोज करो मैं एक क्लास बना रहा हूँ, ठीक है, और उस क्लास के अंदर हमेशा दो चीजें आपको बनानी पड़ेंगी, एक तो हो गई प्रॉपर्टीज और दूसरे हो गए मेथड, जिसको आप फंक्शंस भी कह सकते हो। अब सपोज करो कि मैं अपनी programming के अंदर एक क्लास बना रहा हूँ, किससे रिलेटेड, कैलकुलेटर से रिलेटेड। मतलब मैं इस क्लास के अंदर कैलकुलेशन से रिलेटेड कुछ काम करूंगा। तो देखो प्रॉपर्टीज मैं अपनी क्लास के अंदर किसको कह रहा हूँ, यहाँ पे देखो जिस तरह से यहाँ पे देखो मैंने तीन वेरिएबल्स बना लिए, वेरिएबल ए, बी और यहाँ पे एक वेरिएबल बना लिया सम, जिसके अंदर मैं सम को स्टोर करूंगा। तो ये जो वेरिएबल्स है ये बेसिकली क्या है, हमारी क्लास की प्रॉपर्टीज हैं। और मेथड्स मतलब एक्शंस, और एक्शन अगर मैं यहाँ पे बताऊं, फॉर एग्जांपल मैंने एक फंक्शन बनाया सम, मतलब ये जो मेथड्स हैं इसको मैं किससे रिप्रेजेंट कर रहा हूँ, एक्शन से, जिसका मैंने नाम क्या रखा सम। और इसके अंदर देखो मैंने क्या किया, ये जो मैंने प्रॉपर्टी, ये जो मैंने वेरिएबल बनाया था सम, इसके अंदर मैं क्या कर रहा हूँ, ये जो ए और बी है इन दोनों को सम करवा रहा हूँ और फिर इसी सम वेरिएबल को मैं यहाँ पे इस फंक्शन से रिटर्न कर रहा हूँ, ठीक है। इसका मतलब ये हमारे पास हो गया मेथड और ये हमारे पास हो गई प्रॉपर्टीज। तो ये दोनों चीजें प्रॉपर्टीज हो या मेथड्स हो, इनको मैं क्लास के कोड ब्लॉक के अंदर बनाऊंगा। सेम इसी तरह भाई देखो सम जरूरी तो नहीं है ना सम हो, सम के अलावा हमारे पास सब्ट्रैक्शन भी हो सकता है, मल्टीप्लिकेशन, डिवीजन भी हो सकता है। मुझे यहाँ पे क्या करना है, जस्ट अलग-अलग फंक्शन बनाने हैं और उसके अंदर ये जो साइन है प्लस की जगह माइनस यूज करना है, माइनस की जगह मुझे मल्टीप्लाई या डिवाइड यूज करना है, ठीक है। इसका मतलब भाई देखो जब मैं क्लास के अंदर प्रॉपर्टीज और मेथड्स डिफाइन कर दूंगा उसके बाद मैं क्या करूंगा, इस क्लास के ऑब्जेक्ट्स बनाऊंगा। फॉर एग्जाम्पल मैंने एक ऑब्जेक्ट बनाया ओ बी जे वन, दूसरा बनाया ओ बी जे टू और तीसरा बनाया ओ बी जे थ्री। इसका मतलब भाई देखो इस क्लास के मैंने तीन ऑब्जेक्ट्स बनाए हैं ना, तो ये जो प्रॉपर्टीज और मेथड जो मैंने इस क्लास के अंदर डिफाइन की थी ये सेपरेटली जाएंगी ओ बी जे वन के अंदर, यही सेपरेटली जाएंगी ओ बी जे टू के अंदर और सेपरेटली जाएंगी ओ बी जे थ्री के अंदर, सही है। इसका मतलब ये जो प्रॉपर्टीज और मेथड्स की जो भी वैल्यूज होंगी वो मैं ओ बी जे वन के अंदर डिफरेंट डाल सकता हूँ, ओ बी जे टू के अंदर डिफरेंट डाल सकता हूँ और ओ बी जे थ्री के अंदर डिफरेंट डाल सकता हूँ। तो इससे क्या फायदा होगा कि भाई ये जो प्रॉपर्टीज और मेथड्स हैं वो मुझे हर ऑब्जेक्ट के लिए बार-बार बनाने की जरूरत नहीं है। मैं सिंपली इस क्लास का ऑब्जेक्ट बनाऊंगा और जैसे ही ऑब्जेक्ट बनाऊंगा तो इस क्लास के अंदर जितनी प्रॉपर्टीज हैं, मेथड्स हैं वो मुझे हमारे ऑब्जेक्ट में मिल जाएंगी।
मैं जस्ट क्या करूंगा, उस ऑब्जेक्ट के अंदर डिफरेंट वैल्यूज पास कर दूंगा और डिफरेंट वैल्यूज पास करने के बाद उसको अपने हिसाब से यूज करूंगा। तो ये कॉन्सेप्ट होता है बेसिकली क्लासेस और ऑब्जेक्ट्स का और इसके अंदर प्रॉपर्टीज और मेथड्स का। भाई देखो, जब मैं आगे जाके इसका आपको प्रैक्टिकल करवाऊंगा तो यही चीजें आपको और अच्छे से समझ में आ जाएंगी। अच्छा, फिर यहाँ पे आ जाओ, अब मैं आपको बताता हूँ pillars of object oriented programming. भाई देखो, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट, इंटरव्यूज के हवाले से बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट होता है कि भाई जब भी आप ऐसी किसी programming language का इंटरव्यू देने जाते हो जो कि oop बेस्ड होती है, मतलब जो कि object oriented programming होती है, तो उसके पिलर्स में से लाजमी क्वेश्चनिंग करता है आपका इंटरव्यूअर। क्योंकि भाई देखो, पिलर्स का मतलब object oriented programming के पिलर्स, इसका मतलब object oriented programming language कुछ पिलर्स के ऊपर खड़ी हुई है। इसका मतलब अगर वो मैं पिलर्स हटा दूं या वो मैं पिलर्स गिरा दूं तो क्या होगा, हमारी object oriented programming खत्म हो जाएगी। तो वो पिलर्स कौन कौन से हैं, देखो यहाँ पे क्या कह रहा है, there are four main fundamentals और पिलर्स ऑफ oop. मतलब object oriented programming के चार मेन फंडामेंटल्स या आप उसको पिलर्स भी कह सकते हो। कौन कौन से? सबसे पहला यहाँ पे देखो इनहेरिटेंस, दूसरा है पॉलीमॉर्फिज्म, तीसरा है एब्स्ट्रैक्शन और चौथा है हमारे पास इनकैप्सुलेशन। भाई अगर किसी ने कोई दूसरी object oriented programming language पढ़ी हुई है तो वहां पे भी यही चार मेन पिलर्स होते हैं किसके, oop के। तो अगर आपने ये चारों यहाँ पे सीख लिए javascript के अंदर, तो जब आप किसी दूसरी programming language में जाओगे इसको सीखने के लिए तो तब आपको इसका कॉन्सेप्ट पता होगा, तब आपको सिर्फ इसका सिंटैक्स सीखना पड़ेगा, सिंपल। मतलब ये जो चारों कॉन्सेप्ट्स हैं आप समझ लो कि ये चारों एक सेपरेट लेक्चर्स हैं जिनको हम डिटेल में कवर करेंगे अपने आने वाले लेक्चर्स के अंदर, क्योंकि इनके बगैर, इनको सीखे बगैर आप कभी भी एक अच्छे ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामर नहीं बन सकते। ठीक हो गया, तो यहाँ पे हमारा ये लेक्चर हो गया है वाइंड अप। तो अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो मेरा चैनल जरूर सब्सक्राइब करके जाना और इसके साथ साथ बेल का आइकन भी प्रेस करना, क्योंकि और भी बहुत सारी वीडियोस इस लेक्चर सीरीज के अंदर आने वाली हैं। तो इस लेक्चर के हवाले से कोई भी कंफ्यूजन है तो कमेंट बॉक्स में मुझसे जरूर पूछ लेना। तो मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए देखते रहिए मेरा चैनल Programentor।